बैंक को चाहिए वापस एक मिलियन डॉलर जो वापस करने हैं, जो डिपॉजिट डिपॉजिटर वापस मांगेगा तीन साल बाद, आपको डॉलर में वापस करना है। उस समय बैंक अगर एक मिलियन डॉलर खरीदने जाएगा मार्केट में और उसको अब पचास की जगह आज तीन साल बाद उसको वो साठ रुपए का मिल रहा है। एक मिलियन डॉलर खरीदने के लिए उसके हो गए साठ मिलियन रुपए खर्च। अब वो साठ होंगे कि पैंसठ होंगे कि सत्तर होंगे, जितना रुपया डिवैल्यू होता चला जाएगा उतना बैंक का रिस्क बढ़ जाएगा। Hello everyone, once again welcome to ixamBee for 50% faster preparation. मेरा नाम है Chandraprakash Joshi और RBI से जुड़ी हुई ये रोचक घटनाएँ, ये रोचक कहानियाँ, कुछ सुनी हुई, कुछ पढ़ी हुई, कुछ इधर उधर से कलेक्ट करी हुई मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। आज की स्टोरी है हमारे रॉक स्टार गवर्नर की, डॉक्टर रघुराम राजन। किसी भी अच्छे प्रोफेशनल के लिए ये बहुत ज़रूरी है, first you have to be ready to learn, you have to be open कि हम नए आइडियाज़ को सुनने के लिए तैयार हों, and secondly we have to be ready to adapt. आज के एग्जाम्पल में आपको समझ में आएगा और समझ में आएगा the importance of policy making. RBI की एक छोटी सी पॉलिसी जो आज तक नोटिस भी नहीं करी होगी, किस तरीके से देश के डेवलपमेंट में, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में, क्रेडिट आउटफ्लो में मेजर रोल प्ले कर सकती है। और डॉक्टर रघुराम राजन ने वो किया जो उन्हें खुद लगता था ये बहुत इडियोटिक आइडिया है, जब उनके पास इस टाइप का प्रपोजल आया था और उस समय वो हुआ करते थे फाइनेंस मिनिस्ट्री में। डॉक्टर राजन जब RBI के गवर्नर अपॉइंट हुए थे उस समय रुपया बहुत बुरी तरीके से गिर रहा था और ये बात मैं कर रहा हूँ सितंबर 2013 की। 2013 में मई से लेकर अगर अगस्त एंड तक आप देखेंगे तो रुपया बाईस परसेंट, ट्वेंटी टू परसेंट गिर गया था। 53, 54 की रेंज से गिर के 66 की रेंज में आ गया था। RBI की एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है रुपए की वैल्यू को बनाए रखना। रुपया अगर बहुत तेजी से गिरने लग जाता है तो रुपए का डिवैल्यूएशन होने लग जाता है, तो एक तो इम्पोर्ट बहुत कॉस्टली हो जाते हैं और करेंसी पे कॉन्फिडेंस चला जाता है। ये जो इडियोटिक आइडिया था डॉक्टर राजन के शब्दों में, फिलहाल तो अमंग द ऑप्शंस अवेलेबल यही बेस्ट ऑप्शन है, बट फाइनली होते होते ये हुआ कि 4 सितंबर को जिस दिन डॉक्टर राजन ने RBI के गवर्नर का पद लिया, उसी दिन इन्होंने इस स्कीम को अनाउंस किया। इस स्कीम को समझने के लिए थोड़ा सा आपको फॉरेन करेंसी स्वैप ट्रांजैक्शन समझने पड़ेंगे। आज जब आप इसको समझोगे तो आपको लगेगा यार ये तो बहुत ही फंटास्टिक आइडिया है, जैसे डॉक्टर राजन ने लिखा है, उनकी इस किताब में भी उन्होंने लिखा है, जिसको बहुत इंटरेस्ट हो वो पढ़ ले, नहीं तो फिर वो पहले एग्जाम की तैयारी कर ले, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये डिटेल में मीडिया में भी उन्होंने जो कवर किया है, ये वो पीरियड है जहाँ रुपया गिरा जा रहा था। ये बैंक गवर्नमेंट के पास आते हैं, RBI के पास आते हैं और ये कहते हैं कि आप हमको एक स्कीम ला के दो जिसमें हम F C N R deposit लाएंगे। Foreign currency non resident account होते हैं एफ सी एन आर अकाउंट। तो जब फॉरेन करेंसी का डिपॉजिट आएगा, ये होता कैसा है, जो भारत के लोग विदेशों में रह रहे हैं वो इसमें पैसा जमा करते हैं और डॉलर में आता है। उनको क्या फ़ायदा है, क्योंकि इंडिया में इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है तो उनको ज़्यादा ब्याज मिलता है। और हमारे को क्या फ़ायदा होता है, जब डॉलर का इनफ्लो बढ़ेगा तो रुपए की मांग बढ़ेगी, क्योंकि इंडिया में अगर उसको खर्चा करना है तो आप तो रुपए में खर्चा करोगे, रुपए की मांग बढ़ेगी तो रुपए की जो वैल्यू गिर रही है वो कंट्रोल में आ जाएगी और देश को एडिशनल पैसा मिलेगा जिसको बैंक वाले आगे डिप्लॉय करेंगे, आगे लोन देंगे। और फॉरेन से जो डिपॉजिट मिलता है वो कम इंटरेस्ट रेट पे मिलता है। फॉरेन कंट्रीज में इंटरेस्ट रेट है कम, हमारे देश में इंटरेस्ट रेट ज़्यादा। तो वो अगर वहाँ से चार परसेंट पे उठा रहे हैं और यहाँ पे बारह परसेंट पे दे रहे हैं और बीच में तीन चार परसेंट अगर उसकी हेजिंग कॉस्ट है। हेजिंग कॉस्ट क्या होती है, ये इंटरेस्टिंग पॉइंट, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा रोल है RBI का। अगर एक एग्जांपल लेके चलते हैं, बैंक ने एक मिलियन का डिपॉजिट लिया, अब एक मिलियन डॉलर का डिपॉजिट लिया, F C N R deposit बाहर से लिया, तीन साल बाद अब उसको एक मिलियन डॉलर वापस करने हैं। अगर आज एक डॉलर उनको पचास रुपये देता है तो एक मिलियन कितने हो गए, पचास मिलियन हो गए, तो बैंक को मिल गए पचास मिलियन रुपए। पचास मिलियन I N R का उन्होंने मार्केट में लोन दे दिया। अब तीन साल बाद रुपया गिर गया और एक डॉलर का वैल्यू हो गया साठ रुपया। बैंक को चाहिए वापस एक मिलियन डॉलर जो वापस करने हैं, जो डिपॉजिट डिपॉजिटर वापस मांगेगा तीन साल बाद, आपको डॉलर में वापस करना है। उस समय बैंक अगर एक मिलियन डॉलर खरीदने जाएगा मार्केट में और उसको अब पचास की जगह आज तीन साल बाद उसको वो साठ रुपए का मिल रहा है। एक मिलियन डॉलर खरीदने के लिए उसके हो गए साठ मिलियन रुपए खर्च। अब वो साठ होंगे कि पैंसठ होंगे कि सत्तर होंगे, जितना रुपया डीवैल्यू होता चला जाएगा उतना बैंक का रिस्क बढ़ जाएगा। तो बैंक क्या चाहता है कि एक स्वैप ट्रांजैक्शन कर लें, उसको बोलते हैं currency swap, dollar INR swap. यानी कि मैं तीन साल बाद आपको आईएनआर बेचूंगा, बैंक ही बोलेगा मैं आपको तीन साल बाद आईएनआर बेचूंगा, मुझे एक मिलियन डॉलर चाहिए होगा तीन साल बाद, आप रेट फिक्स कर लो। पचपन का रेट फिक्स कर लिया। तीन साल बाद कौन ये गारंटी लेने वाला है कि एक मिलियन डॉलर उसके पास हैं? और यहाँ पे बात एक मिलियन की नहीं है, जो ये फाइनली ट्रांजैक्शन होता है बनता है तीस बिलियन। तीस बिलियन का एफ सी एन आर इसमें आता है। अगर मैं उस समय के भी रेट लगाऊं तो करीब एक लाख पिचासी हजार करोड़ रुपए तो इतने के लिए स्वैप डील कौन सा बैंक कर सकता है? किस बैंक के पास इतना बड़ा फॉरेक्स का भंडार है कि वो तीन साल बाद ऐसे डील कर लेगा? केवल रिजर्व बैंक। अब रिजर्व बैंक बोलता है, भाई अगर मैंने ये डील कर लिया आपके साथ, आपको मैंने एक गारंटी दे दी कि तीन साल बाद मैं आपको डॉलर इस रेट पे दूंगा, तो तुम्हारा तो फायदा पक्का है, बैंक तो कमाएगा, क्योंकि बैंक ने क्या करना है, बाहर से एफसीएनआर डिपॉजिट लेना है और रिजर्व बैंक से उसने स्वैप डील कर लेनी है, करेंसी स्वैप डील, और मार्केट में लोन देना है। तीन साल बाद लोन उसको ब्याज सहित वापस मिल जाएगा, बैंक की इस बीच लिक्विडिटी बढ़ गई और वो डिपॉजिट वापस जाएगा। उस समय उसको डॉलर का रेट पहले से पता है, बैंक का कोई लॉस नहीं है उस समय पे। लेकिन अगर रुपया बहुत डिवैल्यू हो गया, RBI ने डील कर ली पचपन की और मार्केट में रुपया चला गया साठ, पैंसठ, सत्तर, तो RBI का तो नुकसान हो जाएगा। RBI का नुकसान मतलब देश का नुकसान। आप बोल सकते हो कि, कि अगर रुपया पचपन से कम रहा, इस एग्जाम्पल में बावन पर रहा, तो RBI को फायदा भी होगा, but that is not the interest of RBI. RBI ये ट्रांजैक्शन क्यों कर रहा है? RBI का पर्पज है गिरते हुए रुपए की वैल्यू को बचाना। बाहर से डॉलर आएंगे तो रुपए की डिमांड बढ़ेगी और रुपए की वैल्यू बनी रहेगी। रुपए की वैल्यू बनी रहेगी तो करेंसी में कॉन्फिडेंस रहेगा, इंपोर्टर्स को भी फायदा होगा, देश का करंट अकाउंट डेफिसिट बैलेंस बना रहेगा। तो जब डॉक्टर राजन फाइनेंस मिनिस्ट्री में थे, उनने बोला ये बैंक वाले अपने फायदे के लिए कर रहे हैं, उन्हें तो पक्का इसमें बेनिफिट होने वाला है, they will make money, they will get fantastic bonus और इसका पेमेंट करेंगे हम। इसीलिए उनने बोला ये कम्प्लीटली इडियोटिक आइडिया है, जैसे कि हम साढ़े तीन परसेंट की उनको सब्सिडी दे रहे हैं। और तब उनने सुब्बा राव सर से बोला कि आप ही अनाउंस कर दो जाते हुए। लेकिन चार सितंबर को उन्होंने ये अनाउंस किया और तीस बिलियन डॉलर इसमें आए, जिस समय रुपया ब्लीड कर रहा था यूएस में हो रहे टेपर टेंट्रम से। और फिर सारी जनता ने बोला ये तो डॉक्टर राजन का मास्टर स्ट्रोक था। डॉक्टर राजन लिखते हैं कि this is a calibrated move, bank will certainly make money, there is a probability that RBI may lose money, but there are very high chances that country is going to gain. Let's take this plunge. इस मास्टर स्ट्रोक से बाद में मास्टर स्ट्रोक हो गया, तीस बिलियन एक लाख पिचासी हजार करोड़ रुपए देश की इकोनॉमी के अंदर आते हैं। भारत सरकार का बजट कितना होता है एक साल का? करीब 45 लाख करोड़। Are you imagining the power of RBI here? एक करेंसी स्वैप की डील को RBI करके बैंकों को ये परमिशन दे के कि भाई आप एफसीएनआर ले आओ, कितना पैसा मार्केट में इंजेक्ट कर सकता है RBI? कोई डाउट होना तो आप कमेंट में पूछ लो, टेपर टेंट्रम भी पता हो जाएगा आपको और क्वांटिटेटिव ईजिंग भी पता होना चाहिए। शायद मेरे बताने में जितना इजी लग रहा है पॉलिसी मेकिंग, उतना इजी तो होता ही नहीं है, and that makes the job most interesting. आपको वीडियो अच्छा लगा, please like, share, subscribe the channel and help me in demystifying the job of RBI. ixamBee is here to make your job preparation 50% faster. All the best.